नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel mister 360 Gupta पे। आज की वीडियो में दोस्तों आपके लिए जो मैच कवर करेंगे वो मैच है दोस्तों यहाँ पे ACS T ten सीजेक रिपब्लिक का आज के दिन का तीसरा मुकाबला और सीरीज़ का देखा जाए तो ये इकतीसवां मुकाबला होगा जो यहाँ पे खेला जाएगा team VCC versus team PRB के बीच में। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको इस मैच की कंप्लीट एनालिसिस करके दूंगा और आप सभी भाइयों को बताऊंगा कि इस मुकाबले में कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे स्मॉल लीग के लिए और कौन से प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए। बस आपको वीडियो कंप्लीट वॉच करनी है, पूरी देखनी है अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हो। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्ट करूंगा वो टीम आपको मिलेगी सीधा हमारे टेलीग्राम चैनल पे। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले चलते हैं स्कोर कार्ड की ओर, जहां पर मैं आपको दोनों टीम्स के लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बारे में बता देता हूं। तो सबसे पहले बात की जाए वेन्यू की, तो ये मैच विनोर क्रिकेट ग्राउंड पे खेला जाएगा। टाइमिंग दोस्तों इस मैच की साढ़े चार बजे रहेगी शाम के समय। बात की जाए पॉइंट्स टेबल पे नज़र डालें तो आप पाएंगे कि यहाँ पे जो PRB टीम है वो थर्ड पोजीशन पे है क्योंकि इन्होंने पाँच ही मुकाबले खेले जिसमें से ये दो जीते हैं, तीन हारे, जबकि VCC ने अपने दो मुकाबले खेले और दोनों मुकाबले अपने यहाँ पे हारे हैं। तो देखा जाए दोनों ही टीम्स काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हैं। PRB ने सिर्फ दो ही मैच जीते और अपने तीन मैच हारे हैं और VCC ने तो अभी तक दो ही मैच खेले हैं। तो यहाँ पे हो सकता है कि इस मुकाबले को शायद VCC विन कर जाए, तो इसीलिए मैं बोल सकता हूँ कि VCC के सिक्सटी परसेंट चांसेस होंगे विन करने के और PRB के फोर्टी के आसपास चांसेस हो सकते हैं इस मैच को विन करने के। तो एक बार दोनों टीम्स के लास्ट मैच के स्कोर कार्ड को चेकआउट कर लेते हैं। तो अगर बात की जाए VCC तो टीम तो इनकी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी ज़्यादा मैच विनर्स इनके नाम है, फिर भी ये लास्ट मैच अपना अट्ठाईस रनों से हार कर आए हैं। इस मुकाबले में इनकी टीम ने सबसे पहले गेंदबाजी की थी और इनके अपोनेंट ने इनके अगेंस्ट एक सौ दस रन बना दिए थे और ये सिर्फ उनके पाँच ही विकेट गिरा पाए थे। जब इनकी बारी आई थी इस टारगेट को चेस करने की तो ये दस ओवर के अंदर मात्र बयासी रन बना पाए और इनके सात विकेट भी गिर गए थे। तो इनकी ओर से वोजता हस्सा और अरशद हयात ओपन करने आए थे। वोजता हस्सा ने दोस्तों पाँच गेंदें खेली थी, मात्र पाँच रन बनाए और अरशद हयात ने नौ गेंदों पे बारह रन बनाए। फेडरिक दोस्तों काफ़ी अच्छे बैट्समैन है, लास्ट मैच में इन्होंने अड़तीस रन की शानदार इनिंग खेली थी, लेकिन अपने दूसरे मैच में चार गेंदों पे मात्र दो ही रन बना पाते हैं। डाल्टन भी दोस्तों लास्ट मैच में ओपन करने आते हैं, लेकिन इस मैच में चौदह गेंदों पे मात्र उन्नीस रन बनाते हैं। सिद्धार्थ गौड़ ने दोस्तों चार गेंदों पे ग्यारह रन बनाए, लास्ट मैच में ओपन करने आए थे।
जो कोप ने दोस्तों दो गेंदें खेली, खाता नहीं खोला। अनिल सैनी ने छः गेंदों पे एक, यश पटेल ने आठ गेंद पे आठ और वेंकटेश मृगश्याम जो कि इस टीम के कैप्टन, इन्होंने आठ गेंदों पे पंद्रह रन बनाए। तो इनकी ओर से जो इनके इंपॉर्टेंट और मेन बैट्समैन होंगे वो अरशद हयात होंगे, हेडरिंक होंगे, सिद्धार्थ गौड़ और यहाँ पे शॉन डाल्टन। तो ये चार यहाँ से प्लेयर्स हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे इनकी टीम की ओर से। वहीं पर अगर इनकी मैं बॉलिंग की बात करूं तो इन्होंने अपने पांच ही गेंदबाजों का इस्तेमाल किया, जहां पे अरशद हयात को दो ओवर के अंदर दो विकेट मिले और मगशाम को एक विकेट मिला और एक विकेट अरशद अली को मिला, जो को अब काफ़ी ज़्यादा महंगे साबित हुए। यश पटेल देखिए थोड़े से अनलक्की हैं, हालांकि इन्होंने रन खाए लेकिन इनके दोनों मैचेस में इनकी दो दो कैचेस छोड़े गए, अदरवाइज इनके दो मैचेस में चार विकेट होते। तो इनके जो मेन बॉलर होंगे वो यश पटेल, वेंकटेश मृगश्याम, अरशद अली और अरशद हयात, तो ये चार गेंदबाज होंगे। और इनकी अगर टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो मैं इन चारों गेंदबाजों को अपनी टीम में पिक करके चलूँगा। अब बात करते हैं यहाँ पे दोस्तों इनके ओपोनेंट टीम की। तो अगर बात की जाए बारबेरियंस की, तो आज के दिन का अपना पहला मैच बाईस रनों से जीत कर आए हैं। इस मुकाबले में इनकी टीम ने दस ओवर के अंदर सौ रन बनाए थे और अपना मात्र एक विकेट गंवाया था। काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी इन्होंने की और जब बारी है इनकी इस टारगेट को डिफेंड करने की तो अपोनेंट को अठहत्तर रनों पर रोका और उनके चार विकेट भी गिरा दिए। तो इनकी ओर से जय हक जो कि इस टीम के विकेट कीपर हैं, ओपन करने आते हैं उदय गली के साथ। जय हक यहाँ पे काफ़ी शानदार इनिंग खेलते हैं, तैंतीस गेंदों पे अड़तालीस रनों की और यहाँ पे not out रहते हैं। इसके अलावा उदय गली भी इनका काफ़ी अच्छा साथ देते हैं, हालांकि लंबी इनिंग तो नहीं खेल पाते, पंद्रह गेंदों पे चौदह ही रन बना के आउट हो जाते हैं। फिर मुरली वंदरसी दोस्तों यहाँ पे आके चौदह गेंदों पे इक्कीस रन बनाते हैं। तो इनकी ओर से आपके लिए जो इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे वो दोस्तों यहाँ पे जनाह और हक, उदय गली और यहाँ पे मुरली वंदरसी, तो ये तीन जो है वो इनके मस्त इंपॉर्टेंट बैट्समैन रहेंगे जिनको आप पिक करके चलेंगे। वहीं पर अगर इनकी मैं गेंदबाजी की बात करूँ तो उनकी ओर से वंशी ने दो ओवर की गेंदबाजी की, उन्नीस रन दिए, एक विकेट निकाला और ये इनके मेन बॉलर भी हैं। पीयूष कुमार भी इनके मेन बॉलर हैं, पावर प्ले के अंदर बॉलिंग कराते हैं। इन्होंने भी यहाँ पे दो ओवर के अंदर बारह रन देके विकेट निकाला। इसके अलावा चंगदी ने गेंदबाजी काफ़ी अच्छी की पर विकेट लेस रहे। इसके अलावा रॉबिन ठकराल को भी विकेट मिला और वंदरसी को भी विकेट यहाँ पे मिले। सिर्फ इनकी टीम के जो कैप्टन थे हर्षा, इनको छोड़ के इनके सभी गेंदबाजों ने गेंदबाजी काफ़ी अच्छी की और विकेट्स भी निकाले। तो उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो अभी तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और आपको काफ़ी कुछ सीखने को भी मिला होगा। तो वीडियो को आपने अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लेना ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम कर लीजिएगा। बाकी जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी आफ्टर लाइन अप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। अभी के समय तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट दोनों जगह पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो सबसे पहले चलते हैं दोस्तों स्कोर कार्ड मतलब ऐप की ओर, जहाँ पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं।
तो बात की जाए इनकी अगर विकेट कीपिंग सेक्शन की तो आपके सामने तीन विकेट कीपर नजर आएंगे। डी सिंह लास्ट मैच में नहीं खेले थे, तो अगर इस मैच में भी ये नहीं खेलेंगे तो हम एस भाटिया को ही अपनी टीम में एज अ कीपर पिक करके चलेंगे। आपको ये टू डाउन या थ्री डाउन पे बल्लेबाजी करते हुए नजर आ जाएंगे, प्लस अपनी टीम के लिए विकेट कीपिंग करते हैं तो वहाँ से भी आपको कुछ पॉइंट्स ये दे पाएंगे। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से एस भाटिया को ही as a wicket keeper pick करके चलेंगे। बाकी यहाँ से और कोई विकेट कीपर मुझे इतना इंपॉर्टेंट नज़र नहीं आ रहा है जिसको मैं पिक कर सकता हूँ। बैटिंग की बात की जाए तो यहाँ पे जे हक को अपनी टीम में पिक करेंगे, जो कि आपको टॉप ऑर्डर पर बैटिंग करते हुए नजर आएंगे और इसके अलावा लास्ट मैच में ये विकेट कीपिंग भी कर रहे थे, तो ये मस्ट इंपॉर्टेंट चॉइस हो जाते हैं। एस डॉल्टन ने जो अपना पहला मैच खेला था वहाँ पर ओपन करने आए थे, दूसरे मैच में इन्होंने टू डाउन पे आके बैटिंग की थी, लेकिन बैट्समैन काफ़ी अच्छा, अगर सेट हो जाता तो एक काफ़ी अच्छा स्कोर खड़ा कर सकता है अपनी टीम के लिए और एक काफ़ी अच्छी इनिंग भी खेल सकता है। तो यहाँ से हम दो बैट्समैन पिक करेंगे। इसके अलावा आर गोयल की बात की जाए तो लास्ट मैच में इन्होंने दोस्तों कुछ भी परफॉर्म नहीं किया। बाकी इससे जो पिछला मैच था वहाँ पर ये ओपन करने आए थे, उन्होंने एक ओवर की बॉलिंग भी की थी, लेकिन वहाँ पर भी इनको कोई सफलता नहीं मिली थी, ना ही बैटिंग से ना ही बॉलिंग से। तो इनको भी करना थोड़ा सा रिस्की रहेगा। बाकी आपके सामने यहाँ पे दो चॉइस हैं, वी हसा और एस्को। देखिए वी हसा भले ही ओपन करने लास्ट मैच में आए हों, लेकिन अगर आप स्टैट उठा के देखेंगे तो एस गॉड एक ऐसे प्लेयर हैं जो कि बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हैं और बॉलिंग भी कब करते हैं, डेथ ओवर के अंदर बॉलिंग करते हैं। तो काफ़ी कम लोग इनको पिक करके चलेंगे। हो सकता है कि आज के मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर जाए। तो अभी के लिए बैटिंग सेक्शन से मैंने अभी तीन मैंने इंपॉर्टेंट बैट्समैन को पिक करके रखा है, जो कि हैं जे हक, डाल्टन और यहाँ पे दोस्तों एस गॉड। ऑलराउंडर सेक्शन की मैं बात करूँ तो एम साहिब वंदरसी को पिक करेंगे। जे कोप आपके लिए काफ़ी बेस्ट ऑप्शन होंगे ग्रां लीग के लिए, क्योंकि सिलेक्शन इनका काफ़ी कम है। लास्ट मैच में इन्होंने दो ओवर की बॉलिंग भी की हुई है। इसके अलावा यहाँ पे हाथ को पिक करेंगे। फेडरिक दोस्तों एक काफ़ी अच्छे बैट्समैन हैं, बॉलर भी हैं, लेकिन बॉलिंग इनको इतनी मिलती नहीं है। बाकी अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है तो मस्ट इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि अगर टॉप ऑर्डर बिखर जाता है तो आकर काफ़ी अच्छी बैटिंग कर सकते हो और अपनी टीम को एक अच्छे टारगेट तक लेकर जा सकते हैं। बाकी यहाँ से आर ठकराल आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैच में प्रॉपर दो ओवर की बॉलिंग करके विकेट निकाला है। यू गली को आप ट्राई कर सकते हो, लास्ट मैच में ओपन भी करने आए थे, प्लस ऑलराउंडर सेक्शन में भी हैं, तो इनसे कुछ ओवर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। बाकी बॉलिंग से यहाँ पे वंशी कृष्णा इंपॉर्टेंट रहेंगे। यश पटेल देखिए सिलेक्शन इनका काफ़ी कम है, लेकिन दोनों मैचेस में बंदे ने दो दो ओवर की बॉलिंग की हुई है, दो दो कैचेस इनके ड्रॉप हुए हैं। अदरवाइज ये दो ओवर के अंदर चार, दो मैचेस के अंदर चार विकेट लेकर जाते हैं। बाकी अभी के लिए मैं पी कुमार को पिक करूँगा, वी मरगशाम को पिक करेंगे और एक और आपको बॉलर सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर मैं ए अली को पिक कर लूँगा। बाकी अगर आप ए अली की जगह पर चाहो तो यहाँ पर पटेल को ले सकते हो, ऑलराउंडर सेक्शन में चाहो तो ठकराल को ट्राई कर सकते हो, जेकॉब को ले सकते हो और बैटिंग सेक्शन में भी आप चाहो तो कुछ चेंजेस कर सकते हो। देखो वीसीसी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है, इस सीज़न की शुरुआत इनकी अच्छी नहीं हुई है, अभी तक दो ही मैचेस खेले, दोनों हारे। आज हो सकता है अपना पहला मैच यहाँ पर जीत जाए। पीआरबी भी एक कमज़ोर टीम है, लेकिन लास्ट मैच अपना जीत कर आई है, तो कॉन्फिडेंस इनका भी अच्छा खासा बूस्टअप हो चुका है।
बाकी कॉम्बिनेशन की बात की जाए, one wicket keeper, three batsman, three allrounders, four bowlers का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। बात करूं कैप्टनसी एंड वाइस कैप्टनसी, तो कैप्टनसी यहाँ पर देखिए अरशद हयात को देंगे क्योंकि ओपन करने आते हो, दो ओवर की बॉलिंग करेंगे। वाइस कैप्टन साहिब वंदरसी को बनाएंगे। बाकी आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन रिवर्स भी कर सकते हो, ये आपकी चॉइस रहेगी। बाकी अभी के लिए दोस्तों मैं सेम इसी टीम के साथ जाऊंगा, तो अपनी टीम को सेव कर देता हूं और एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लीजिए। सेम टीम के साथ दोस्तों स्मॉल लीग ज्वाइन करेंगे, सेम टीम के साथ दोस्तों ग्रैंड लीग ज्वाइन करेंगे। तो एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू ले लें, जहां पर भी आप इन्वेस्ट करें वहां पर जाकर दोस्तों आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। बाकी अगर हमारी इस टीम से कोई भी प्ले नहीं प्ले करेगा आफ्टर लाइन पे टॉस के बाद, या दोस्तों जो हमारी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी वो सीधा आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। तेरह हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट दोनों जगह पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, घंटा दबा लेना आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो मिलेंगे आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।